आप इसको करके किसी भी कॉर्णर पे जहां चिपकलिया आती है अपनी शलफ्ट पे किचन में यह चोटी-चोटी किचन हैक्स है जो हम यह इस तरह का स्टेंड लेंगे इस तरह हम उसको है कोड़ के अंदर रखेंगे फिर हम उसको यह अपना प्रोमाल जो रोटिया वाला होत करिये से अज हम आपको ट्रोम नमबर बान बताने जा रहे हैं यह दूर हमने लिया और गरम करें किया इसके उपर जो बलाई है हम जब इसको धुक्र देरेंगे तो यह हमारी वो जाया हो जाएगी वो बिल्कुल दूद में घूल मिल जाएगी इसके लिए हमें ऐसे एक जा जाएगी उपर दूद में लिए और आपके पास ऐसी जाया है आपने इस तरह से डखन पूरा बान नहीं करना है यह थोड़ा सा इसको छोड़ा इसलिए कि इसके निकलती रहे इस तरह आपने इसको छोड़ा सा क्योंकिस आपके मौसम ऐसा है को इदार है कि कोई 36 जारा इस उसको इस लिए थोडा सा नंगा है जैसा छोड़ना हैं अब मैं आपको बताने जा री हम चारा ही हम पर टिया और रहतो यह पर बूट रखते हैं वोस पर प्रमाल जो रोटिगां वाला होता है जिसको हम पोना भी कहते हैं इसमें हम रोटिगां रखेंगे फिर हम इसको इस तरह से रख सकते हैं अगर आप यह नहीं कर सकते हैं तो आपके पास अस्टेंड नहीं है तो आप इसके नीचे अखबार रख दे अखबार रखें फिर उसक होगी कभी गीली और बहुत अच्छा रेजल्ट आए गापकी तक्रिबंसाइब आर्ट गेंडेता आपकी रोटी ताज़ा और ऐसे बिलकुल अभी अपने गर्म गर्म पकाई हैं और यह बहुत अच्छा आपको रेजल्ट मिलेगाए ज़ूरूर बताएगे अपको यह कैसी लगी हमारी टिप नमबर त्री में आपको मैं पताने जा रही है हम बर्तन दोती है यह देखिए आजकाल का मौसम यह बर्साद का चिपल गया है वगरा ऐसे काफ्रेज वगरा आजाते हैं खासकार चिपल गयों से यह हमें बहुत डर लगता है और इसकी जहर भी बहुत होती ह इस में बर्तनों को उल्टा लगन करते हैं लेकिन बर्तन हमें बर्तन नहीं बचने के लिए नहायत और असान और थोड़ा सा कारामद है आपके जहन की ज़रूरत है कि आप इसको किस तरह रखते हैं और शिक्तुमियों से बच सकते हैं इसको पतीले प्रातों को सालन ओगार। ये अपने जीज़ के पतीले परातों के बच चाने के बाद इसमें जल जाएगी। आटा खुछ विए जाड़न झाल पुछ गए जाए तो निकल जाएगा। निकल जाएगा। थोड़ा है लेकिन इसको साथ आथ वास्ट करती हूं आपके दिखाने के लिए जिल के बहुत थोड़ा थोड़ा जितना था था इसमें निकल गया। गलास छोड़ा नारा करना। युकाहल। और आपके में 2-3 मिन्ट ऐसे करना है और यह आपकी बिल्पूल का आरामद हो जाएगी और आप परशानी से बच सकते हैं और आपको कई जाने की कोई ज़रूरत नहीं यह देखे इस तरह से मैं तो अपने गर पे इसी तरह से करती हूं यह बहुत बार्सानी वज़ती अमीद कि अपको यह मारी आज प्सांदा ही होगी प्सांदा ही तो शेयर करें लाइक करें और कमेंट में बताए कि आपको कैसी लगी आज की जाने किसी और वीडियो में किसी और तिपस के साथ तब तक के लिए अलाँ पही